देश में हो रहे हर आयोजन में जिस तरह का सहियम और साथगी इस बार देखी जा रही हैं वो अभूत्पुर्वा है गणेशोचों भी कहीं ऑनलाइन मनाये जा रहा है तो ज़्यादातर जगहों पर इस बार इको फ्रेंडली गणेश्वी की प्रतिमा सापित की गई है साथियों हम बहुत बारीकिय सगर देखेंगे तो एक बात अवश्या हमारे ध्यान में आएगी हमारे पर्व और परियावरण इन दोनों के बीच एक बहुत घहरा नाता रहा है जहां एक और हमारे पर्वों में परियावरण और प्रकृति के साथ जीवन का संदेश छिपा होता है तो दूसरी और कई सारे पर्व प्रकृति की रक्षा के लिए ही मनाई जाते हैं जैसे बिहार के पस्चिमी चम्पारण में सदियों से थारू आदिवैसी समाज के लोग साथ घंटे के लौकडाउन या उनके ही शब्दों में कहें तो साथ घंटे के बरना का पालन करते हैं प्रकृती की रक्षा के लिए बरना को हो थारू समाज ने अपने परंपरा का हिस्सा बना लिया है और सदियों से बनाया है इस दोरान न कोई गाउं में आता है नहीं कोई अपने घरों से बहार निकलता है और लोग मानते हैं कि अगर वो बहार निकले या कोई बहार से आया तो उनके आने जाने से लोगों की रोजमरा की गतिविदियों से नए पैर पौधों को नुक्षान हो सकता है बरना की शुरुवात में भव्य तरीके से हमारे आदिवासी भायवेन पूझा पाठ करते हैं और उसकी समाप्ती पर आदिवासी परंपरा के गीत, संगीत, नुत्यक जम करके उसके कारकम भी होते हैं साथियों, इन दिनों ओणम का पर्व भी धुम धाम से मनाये जा रहा है, ये पर्व चीनिगम महिने में आता है, इस दोरान लोग को ज़िए हैं, ज़िए के खेल और प्रतियूगीताएं भी होती हैं, ओणम की धुम तो आज दूर सुदूर विदेशों तक पहुची हुई आमेरिका हो, यूरप हो, या खाड़ी देशों, ओणम का उल्लास आपको हर कहीं मिल जाएगा, ओणम एक इंटरनेशनल फेस्टिवल बनता जा रहा है, साथियों, ओणम हमारी कृसी से जुड़ा हुआ पर्व है, ये हमारी ग्रामिन अर्थववस्ता के लिए भी एक नई शुरूआत का समय होता है, किसानों की सक्ति से ही तो हमारा जीवन हमारा समाच चलता है, हमारे पर्व किसानों के परिसम से ही रंग बिरंगे बनते हैं, हमारे अन्दाता को, किसानों की जीवन दाइनी शक्ति को वेदयों में भी भाव गवरव प्रण रुप से नमन किया ग अन्ना नाम पतये नमह अर्थात अन्रदाता को नमन है किसान को नमन है। हमारे किसानों ने कोरोना के इस कठीन परिस्तितियों में भी अपनी ताकत को साबित किया है। हमारे देश में इस बार खरिप की फसल की भुवाई पिछले साल के मुकामले साथ प्रतिशत जादा हुई है। धान की रुपाई इस बार लगवग 10 प्रतिशत, दाले लगवग 5 प्रतिशत, लगवग 3 प्रतिशत, ओइल सीट्स लगवग 13 प्रतिशत, कपास लगवग 3 प्रतिशत ज्यादा बोई गई हैं। मैं इसके लिए देश के किसानों को बधाई देता हूँ, उनके परिश्रम को नमन करता हूँ। मेरे प्यारे देश वास्यों, कोरोना के इस कालखंड में देश कई मोर्चों पर एक साथ लड़ रहा है। लेकिन इसके साथ साथ कई बार मन में ये भी सवार आता रहा कि इतने लंबे समय तक घरों में रहने के कारण मेरे छोटे छोटे बालमित्रों का समय कैसे बित्ता होगा। और इसी से मैंने गांदिनगर की चिल्डरन उनिवर्सिटी जो दुनिया में एक अलग तरह का प्रयोग है, भारत सरकार के महिला और भालविकास मंत्राले, शिक्षा मंत्राले, सुक्ष्म लगू और मध्यमुद्योग मंत्राले, इन सभी के साथ मिलकर हम बच्चों के भी कुछ नया जानने का, नया सिखने का अवसर बन गया, साथियों हमारे चिंतन का विशय था खिलोने और विशेशकर भारतिये खिलोने, हमने इस बात पर मन्थन किया कि भारत के बच्चों को नए नए टॉइस कैसे मिले, भारत टॉइ प्रोडुक्शन का बहुत बड़ा हग कैसे बने, वैसे मैं मन की बात सुनने के बाद, खिलोनों की नई नई डिमान सुनने का, शायद एक नया काम सामने आ जाएगा, साथियों, खिलोने जहाँ एक्टिविटी को बढ़ाने वाले होते हैं, तो खिलोने हमारी आकांग्शाओं को भी उड़ान देते हैं, खिलोने किवल मन ही नहीं बहलाते, खिलोने मन बनाते भी हैं, और मकसद गढ़ते भी हैं, मैंने कहीं पढ़ा, कि खिलोनों के सबंद में, गुरुदेव रविदना टेगोर ने कहा था, कि बेश टॉय वो होता है, जो इनकम्प्लीट हो, ऐसा खिलोना, जो अधूरा हो, और बच्चे मिलकर खेल-खेल में उसे पुरा करें, गुरुदेव टेगोर ने कहा था, कि जब वो छोटे थे, तो खुद की कलपना से, घर में मिलने वाले सामानों से ही, अपने दोस्तों के साथ, अपने खिलोने और खेल बनाया करते थे, लेकिन एक दिन बच्चपन के उन मौज मस्ति भरे पलों में, बड़ों का दखल हो ग खिलोनों को लेकर इतराते हुए, अब सब साथी का ध्यान खेल से ज़्यादा खिलोने पर रह गया, हर किसी के आकरशन का केंद्रा खेल नहीं रहा, खिलोना बन गया, जो बच्चा कल तक सब के साथ खेलता था, सब के साथ रहता था, घुल मिल जाता था, खेल में डूब ज जाता था, वो अब दूर रहने लगा, एक तरह से बाकी बच्चों से भेद का भाव उसके मन में बैठ गया, महेंगे खिलोने में बनाने के लिए भी कुछ नहीं था, खिलोने ने एक उत्कुरुष्ट बच्चे को कहीं दबा दिया, छिपा दिया, मुर्जा दिया, इस खि संपती का, जरा बडपन का प्रदर्शन कर लिया, लेकिन उस बच्चे की क्रेटिव स्पिरिट को बढ़ने और समरने से रोक दिया, खिलोना तो आ गया, पर खेल खत्म हो गया, और बच्चे का खिलना भी खो गया, इसलिए गुरुदेव कहते थे, कि खिलोने ऐसे होने चा पन को बाहर राएं, उसकी क्रेटिविटी को सामने लाएं, बच्चों के जीवन के अलगरत पहलू पर खिलोनों का जो प्रभाव है, इस पर राष्ट्रिय शिक्षा निती में भी बहुत ध्यान दिया गया है, खेल खेल में सीखना, खिलोने बनाना सीखना, खिलोने जहां बनते हैं, वहां के विजीट करना, इन सब को करिकुलों का हिस्सा बनाये गया है, साथियों हमारे देश में लोकल खिलोनों की बहुत समृद्ध परंपरा रही है, कई प्रतिभाशाली और कुसल कारीगर हैं, जो अच्छे खिलोने बनाने में महारत रखते हैं, भारत के कु के राम नगरम में चन्ना पतना, आंदर प्रदेश के कृष्णा में कॉन्डापली, तमिलनाडु में तेंजोर, असम में धुबरी, उत्रप्रदेश का वारा नसी, कई ऐसे स्थान हैं, कई नाम गिना सकते हैं, आपको यह जानकर आश्चर होगा, कि ग्लोबल टॉइ इंड देख की हैं, सात लाग करोड रुपियों का इतना बड़ा कारोबार, लेकिन भारत का हिस्सा उसमें बहुत कम है, अब आप सोचिए कि जिस राज़ आश्चर होगा, क्या खिलोनों के बाजार में उसकी हिस्सेदारी इतनी कम होनी हमें अच्छा लगेगा क्या? जी नहीं, यह सुनने के बाद आपको भी अच्छा नहीं लगेगा, देखे साथ यह टॉइ इंडिस्ट्री भहुत व्यापक है, ग्रह उद्योग हो, छोटे वर लगू उद्योग हो, मसमीज हो, इसके साथ साथ बड़े उद्योग और नीजी उद्यमी भी इसके दाइरे मे आते हैं, इसे आगे भढ़ाने के लिए देश को मिलकर महनत करनी होगी, अब जैसे आंदर पदेशे के विजा का पट्टम में स्रिमान सीवी राजू है, उनके गाउं के अती कुपक का टोईश एक समय में बहुत प्रचलित थे, इनकी खासियत यह थी, कि खिलोने लकडी से बनते थे, और दूसरी बात ये, कि इन खिलोनों में आपको कहीं कोई एंगल या कौन नहीं मिलता था, ये खिलोने हर तरफ से राउन होते थे, इसलिए बच्चों को चोड की भी गुन्जाश नहीं होती थी, सीवी राजू ने एती को पका टोईश के लिए अब अपने गा को पका टोईश बनाकर सीवी राजू ने स्थानिये खिलोनों की खोई हुई गरिमा को वापस ला दिया है, खिलोनों के साथ हम दो चीजे कर सकते हैं, अपने गवरव शाली अतीत को अपने जीवन में फिर से उतार सकते हैं, और अपने स्वर्णिम बविश को भी समार सकते हैं, मैं अपने स्टार्ट अप मित्रों को हमारे नए उद्यमियों से कहता हूँ, टीम अप पर टोईज, आईए, मिलकर खिलोने बनाए, अब सभी के लिए लोकल खिलोनों के लिए वोकल होने का समय है, आईए, हम अपने युवहों के लिए कुछ नए प्रकार के अच्छी क्वालिटी वारे खिलोने बनाते हैं, खिलोना वो हो जिसकी मवजूदगी में, बचपन खिले भी, खिल खिलाए भी, हम ऐसे खिलोने बनाएं, जो परियावरन के भी अनुकुल हो, साथियों, इसी तरह, अब कंप्यूटर और स्पार्ट फोन के इस जमाने में, बी जितने गेम्स होते हैं, उनकी थिम्स भी अधिकतर बाहर की ही होती है, हमारे देश में इतने आइडियाज हैं, इतने कंसेप्ट्स हैं, बहुत सम्रुद्ध हमारा इतियात रहा है, कि हां हम उन पर गेम्स बना सकते हैं, मैं देश के युवा टैलेंट से कहता हूँ, आईए, कहा भी जाता है, लेट दे गेम्स बिगिन, तो चलो, खेल शुलू करते हैं, साथियो, आत्म निर्भर भारत अभियान में, वर्चुयल गेम्स हो, टॉइस का सेक्टर हो, सब ने भहुत महत्वपुर्ण भूवी का निभानी हैं, और या उसर भी है, जब आज से सो वर्स पहले असयोग आंदोलन शुरू हुआ, तो गांदी जी ने लिखा था, कि असयोग आंदोलन देश वासियों में आत्म सम्मान और अपनी शक्ति का बोध कराने का एक प्रयास है, आज जब हम देश को आत्म निर्भर बनाने का प्रयास कर रहे हैं, तो हमें पूरे आत आत्म इस्वास के साथ आगे बढ़ना है, हर ख्षेत्र में देश को आत्म निर्भर बनाना है, असयोग आंदोलन के रूप में जो बीज बोया गया था, उसे अब आत्म निर्भर भारत के वटवरुक्ष में परिवर्तित करना हम सब का दाईत्प है, मेरे प्यारे देश व भारतियों के इनोवेशन और सॉलूशन देने की ख्षमता का लोहा हर कोई मानता है, और जब समर्पन भाव हो, समवेजना हो, तो ये शक्ती असीम बन जाती है, इस महने के सुरुवात में देश के युवाओं के सामने एक एप इनोवेशन चलेंज रखा गया, इस आत्म न आत्म निर्भर भारत एप इनोवेशन चलेंज में हमारे युवाओं ने बढ़ चटकर के हिस्सा लिया, करीब साथ हजार एंट्री जाई, उसमें भी करीब करीब दो तिहाई एप्स टीर टू और टीर थ्री शहरों के युवाओं ने बनाए हैं, ये आत्म निर्भर भारत के लिए देश के भविश के लिए बहुत सुभसंकेत है, आत्म निर्भर एप इनोवेशन चैलेंज के रिजर्ट लेकर आप जरूर प्रभावित होंगे, काफी जाँच परक के बाद अलग-लग केटेगरी में लगबग दो दर्जन एप्स को एवर्ड भी दिये गए हैं, इनमें एक एप है, कुटू की Kids Learning एप, ये छोटे बच्चों के लिए ऐसा इंटरक्टिव एप है, जिसमें गानों और कहानियों के जरिये, बात-बात में ही बच्चे में साइंस में बहुत कुछ सीख सकते हैं, इसमें एक्टिविटीज भी हैं, खेल भी हैं, इसी तरह एक Micro Blogging Platform का भी एप है, इसका नाम है कु, के डबलो, कु, इसमें हम अपनी मात्रुभाशा में, टेक्स, वीडियो और आडियो के जरिये, अपनी बात रख सकते हैं, इंट्रेक कर सकते हैं, इसी तरह चिंगारी एप भी युवाओं के बीच काफी पपिलर हो रहा है, एक एप है Ask सरकार, इसमें चैट बोर्ड के जरिये आप इंट्रेक कर सकते हैं, और किसी भी सरकारी वोजना के बाते हैं, सही हासिल कर सकते हैं, वो भी टेक्स, आडियो और वीडियो तीनों तरीकों से, ये आपकी बड़ी मदद कर सकता है, एक और एप है, Step, Set, Go, ये फिटनेस एप है अब कितना चले, कितनी केलरीज बन की, इस सारा हिसाब ये एप रखता है, और आपको फिट रहने के लिए मोटिवेट भी करता है, मैंने कुछ ही उदार दिये हैं, कई और एप्स ने भी इस चैलेंज को जीता है, कई बिजनेस एप्स हैं, गेम्स के एप्स हैं, जैसे Ease Equal to Books and Expense, जो हो Workplace, FTC Talent, आप इनके बारे में नेट पर सर्च करिए, आपको बहुत जानकरी मिलेगी, आप भी आगे आएं, कुछ इनोवेट करें, कुछ इंप्लिमेंट करें, आपके प्रयास, आज के छोटे-छोटे स्टार्ट अप्स, कल बड़ी-बड़ी कंपनियों में ब दुनिया में बहुत बड़ी-बड़ी कंपनिया नजर आती है न, बेबी कभी स्टार्ट अप हुआ करती थी, प्रिया देश्वासियों, हमारे यहां के बच्चे, हमारे विध्यार से अपनी पूरी क्षमता दिखा पाएं, अपना सामर्थे दिखा पाएं, इसमें बहुत बड़ी भूमी का नुट्रेशन की भी होती है, पोशन की भी होती है, पूरे देश में सितंबर महने को पोशन माह, नुट्रेशन मंत के रूप में मनाये जाएगा, नेशन और नुट्रेशन का बहुत गहरा सबंध होता है, हमारे यहां एक कहावत है, यथा अन्नम तथा मन यानि जैसा अन्न होता है वैसा ही हमारा मानसिक और बौधिक विकास भी होता है। पोर्षन मिले और पोर्षन या न्यूट्रिशन का मतलब कि इतना ही नहीं होता कि आप क्या खा रहे हैं। न्यूट्रिशन के इस आंदोलन में पीपल पार्टिसिपशन भी बहुत जरूरी हैं। जन भागीदारी ही इसको सफल करती है। पिछले कुछ वर्षों में इस दिशा में देश में काफी प्रयास किये गए हैं। खास कर हमारे गावं में इसे जन भागीदारी से जन अंदोलन बनाये जा रहा है। पोशन सप्ता हो, पोशन मा हो, इनके माध्यम से जादा से जादा जागरूपता पैदा की जा रही है। स्कूलों को जोड़ा गया है, बच्चों के लिए प्रतियोगीताएं हो, उनमें एवर्नेस बढ़े, इसके लिए भी लगातार प्रयास जा रही है। जैसे क्लास में एक क्लास मॉनिटर होता है, उसी तरह नुट्रिशन मॉनिटर भी हो, रिपोर्ड कार्ड के तरह नुट्रिशन कार्ड भी बने, इस तरह की भी शुरुवात की जा रही है। पोशन महा, नुट्रिशन मंत के दोरान, माय गौव पॉर्टर पर एक फूर एन नुट्रिशन क्वीच भी आवजित की जाएगी, और साथ ही एक मिम कॉम्पिटिशन भी होगा। आप खुद पार्टिसिपेट करें और दूसरों को मुट्रिशन भी जब वो खुलेगा और आपको जाने का आउसर मिलेगा, तो वहाँ एक यूनीक प्रकार का नुट्रिशन पार्क बनाया गया है। खेल खेल में ही नुट्रिशन की शिक्षा, आनन प्रमोत के साथ वहाँ जुरूर देख सकते हैं। साथियों, भारत एक विशाल देश हैं, खान पान में धेर सारी विवित्ता हैं। हमारे देश में छे अलग-अलग रूतियां होती हैं, अलग-अलग खेत्रों में वहाँ के मौसम के हिसाब से अलग-अलग चीजे पैदा होती हैं। इसलिए ये बहुत ही महत्वपुन है कि हर खेत्र के मौसम, वहाँ के स्थानिय भोजन और वहाँ पैदा होने वाले अन्न, फल, सबजियों के अनुसार एक पोशक, nutrient-rich diet प्लान बने, अब जैसे मिलिट्स, मोटे अनाज, रागी है, जवार है, ये बहुत अत्योगी पोशक आर है, एक भारतिये कृशिकोश तयार किया जा रहा है, इसमें हर एक जिले में क्या-क्या फसल होती है, उनकी nutrition value कितनी है, इसकी पूरी जानकारी होगी, ये आप सब के लिए बहुत बड़े काम का कोश हो सकता है, आईए, पोशन महा में, पॉस्टिक खाने और स्वस्त रह के लिए हम सभी को प्रेदित करें, प्रिये देशवाचियों, बीते दिनों जब हम अपना स्वतंत्रता दिवस मना रहे थे, तब एक दिल्चस्प खबर पर मेरा ध्यान गया, ये खबर है हमारे सुरक्षावलों के दो जाबाज किर्धारों की, एक है सोफी और दूसरी वि इंडियन आर्मी के स्वान है, डॉग्स है, और उन्हें चीफ आफ आर्मी स्टाप, कमंडेशन कार्ट से सम्मानित किया गया, सम्मान इसलिए मिला, क्योंकि इन्होंने अपने देश की रक्षा करते हुए, अपना कर्तव्या बख्ष भी निभाया है, हमारी सेनाओं में, हम हमारे सुरक्षा बलों के पास, ऐसे कितने ही बहदूर स्वान है, डॉग्स हैं, जो देश के लिए जीते हैं, और देश के लिए अपना बलिदान भी देते हैं, कितने ही बमधमाकों को, कितनी ही आतंकी साजिसों को रोकने में, ऐसे डॉग्स ने बहुत एहम भुमिका कई किसे भी सुने, एक डॉग्स बलराम ने 2006 में अमरनात यात्रा के रास्ते में बड़ी मात्रा में गोला बारुत खोज निकाला था, 2002 में भावना ने आईडी खोजा था, आईडी निकालने के दोरान आतंकियों ने विश्पोट कर दिया और स्वाम शहीद हो गए, दो-तीन वर्स पहले, 36 गड के बीजापूर में, CRPF का स्निफर डॉग, क्रेकर भी आईडी ब्लास्ट में शहीद हो गया था, कुछ दिन पहले ही आपने शायद टीवी पर एक बड़ा भाव करने वाला दरश्य देखा होगा, जिसमें बीड पुलीस अपने साथी डॉग र रही थी, रॉकी ने तिन सो से जादा केसों को सुलजाने में पुलीस की मदद की थी, डॉग की डिजास्टर मेनेजमेंट और रिश्क्यू मिस्संस में भी बहुत बड़ी भूमिका होती हैं, भारत में तो नेशनल डिजास्टर डिस्पोंस फोर्स, NDRF ने ऐसे दरजनों को specially train किया है, कहीं भूकम पाने पर, इमारत गिरने पर, मलवे में दबे, जीवित लोगों को खोज निकालने में ये डॉग्स बहुत एक्सपर्स होते हैं, साथियो मुझे यह भी बताया गया कि इंडियन ब्रीड के डॉग्स भी बहुत अच्छे होते हैं, बहुत सक्षम ह होते हैं, इंडियन ब्रीड में मुधोल हाउंड है, हिमाचली हाउंड है, ये बहुत ही अच्छी नशले हैं, राज पलायम, कन्नी, चिप्पी पर आई और कॉम्बाई भी बहुत शांदार इंडियन ब्रीड हैं, इनको पालने में खर्ज भी काफी कमाता है, और ये भारती के माहौल में डले भी होते हैं, अब हमारी सुरक्षा एजेंशियों ने भी इन इंडियन ब्रीड के डॉक्स को अपनी सुरक्षा दस्ते में सामिल कर रही हैं, पिछले कुछ समय में आर्मी, CISF, NSG ने मुधोल हाउंड डॉक्स को ट्रेन करके डॉक्स कोड में सामिल किया ह CRPF ने कॉम्बाई डॉक्स को सामिल किया है, इंडियन काउंसिल ऑफ अगरिकल्चर रिसर्च भी भारतियन नसलके डॉक्स पर रिसर्च कर रही है, मक्सद यही है कि इंडियन ब्रीड को और बहतर बनाया जा सके और उपयोगी बनाया जा सके, आप इंटरनेट पर इनके न इंडियन ब्रीड के डॉक को घर लाए, आत्मनेर भर भारत जब जन मन का मंत्र बनी रहा है, तो कोई भी खेत्र इससे पीछे कैसे छूट सकता है, मेरे प्रिया देश्वासियों, कुछ दिनों बाद 5 सितंबर को हम सिक्षक तिवस मनाएंगे, हम सब जब अपने जीवन की स किसी ने किसी सिक्षक की याद अवश्याती है, तेजी से बदलते हुए समय और कोरोना के संकटकाल में हमारे सिक्षकों के सामने भी समय के साथ बदलाव के चुनोती रखती है, मुझे खुशी है कि हमारे सिक्षकों ने इस चुनोती को नकेवर स्विकार किया, बलकि उसे आउसर में बदल भी दिया है पढ़ाई में तक्रीक का जादा से जादा उप्यों कैसे हो नए तरीकों को कैसे अपनाए छात्रों को मदद कैसे करे यह हमारे शिक्षकों ने सहजता से अपनाया है और अपने स्टूडन्स को भी सिखाया है आज देश में हर जगह कुछ न इनोवेशन हो रहे हैं सिख्षक और छात्र मिलकर कुछ नया कर रहे हैं मुझे वरोसा है जिस तरह देश में राष्ट्रिय सिख्षा निति के जरिये एक बड़ा बडला होने जा रहा है हमारे सिख्षक इसका बिलाव छात्रों तक पहुंचाने में एहम भूमी का निभाए साथियों और विशेशकर मेरे सिख्षक साथियों वर्थ 2022 में हमारा देश स्वतंत्रता के 75 वर्ष का परव मनाएगा स्वतंत्रता के पहले अनेग वर्षों तक हमारे देश में आजादी का जंग उसका एक लंबा इतिहास रहा है इस दोरान देश का कोई कौना ऐसा नहीं जहां आजादी के मतवालों ने अपने प्राण नियुशावर न किये हो अपना सर्वस्व त्याग न दिया हो ये बहुत आवश्य है कि हमारी आज की विड़ी हमारे विद्यारती आजादी की जंग हमारे देश के नायकों से परिचीत रहे उसे उतना ही मैसूस करे अपने जीले से अपने शेतरे में आजादी के अंदोलन के समय क्या हुआ कैसे हुआ कौन सहीत हुआ कौन कितने समय तक देश के लिए जेल में रहा ये बाते हमारे विद्यारती जानेंगे तो उनके व्यक्तितवमें भी इसका प्रभाव दिखेगा इसके लिए बहुत से काम किये जा सकते हैं जिसमें हमारे सिक्षकों का बड़ा दाइप है जैसे आप जिस जिले में हैं वहाँ सताब्दियों तक जो आजादिय का जंग चला उन्हें आजादिय के जंग में वहाँ कोई घटना ये घटी है क्या इसे लेकर विद्यार्थियों से रिसर्च किरवाई जा सकती हैं उसे स्कूल के हस्त लिखीत अंके के रूप में तैयार किया जा सकता हैं आपके शहर में स्वतना तो बड़ा प्रधान नरेंद्र मोधी ये मनकी बात ध्वारा देशना विविद पासाओनी अने आत्म निर्बर भारत नी वाद करी आर्मी मा भारतिय ब्रीडना डौग नो तेवरी ते उचेर करवामा आवेशे अने तेवोने तालेम आपी ने हज्जारोनी संख्यामा भारतिय डौग नो समावेश कर्रामा आवशे ते पर भार मुक्यू साथेज कोरोनानी महामारी ना समय गाळा दर्म्यान इको फ्रैंडली गणपतिनू स्थापन करी ने शान्ती, साद्गी और सैयम जाणवी ने गणेशोस्तमनी उजवनी करी प्रजाय ते बदल तेवोय प्रजाना पन वखान कर्या और आभार व्यक्त कर्यों तो देश्टमी ताकात समान जगतना तात एटले खेडूतोनी शक्तिने बिर्दावी और तेवोय खेडूतोने पन प्रणाम कर्या